बहुत कुछ सिखा सकती है ये वीडियो आपको बिना पुन्य की ये पुन्य का फल सबको चाहिए लेकिन पाप करके भी पाप का फल किसी को नहीं चाहिए इस तरह न कमाओ की पाप हो जाए इस तरह खर्च न करो की कर्ज हो जाए इस तरह न खाओ की मर्ज हो जाए इस तरह न बोलो की कलेश हो जाए इस तरह न चलो की देर हो जाए इस तरह न सोचो की चिंता हो जाए छोटा बन कर रहोगे तो मिलेगी हर बड़ी मंजिल बड़ा होने पर मां भी गोच से उतार देती है जूट बोलकर रिष्टे उलजाने से अच्छा है, सच बोलकर समझा लिये जाए, क्यूंकि सच्चाई देर सबेर सामने आही जाएगी मदद करना सीखिए फाइदे के बगएर, मिलना जुलना सीखिए मतलब के बगएर, जिंदगी जीना सीखिए दिखावे के बगएर आगे बढ़ने वाला व्यक्ति कभी किसी को बाधा नहीं पहुचाता, और दूसरों को बाधा पहुचाने वाला व्यक्ति कभी आगे नहीं पढ़ता कभी किसी अच्छे इंसान से गल्ती हो जाए तो भी सेहन कर लो क्योंकि मोती अगर कचरे में भी गिर जाए तो कीमती रहता है गुस्सा अकेला आता है मगर हमेशा सारी अच्छाई ले जाता है सब्रभी अकेला आता है मगर हमें सारी अच्छाई दे जाता है एक छोटी सी चीटी आपके पैर को काट सकती है पर आप उसके पैर को नहीं काट सकते इसी लिए जीवन में किसी को छोटा ना समझे वह जो कर सकता है शायद आप न कर पाए अगर कोई व्यक्ति आपसे जलता है तो ये उसकी बुरी आदत नहीं है बलकि आपकी काबिलियत है जो उसे ये काम करने पे मजबूर करती है समाज में बदलाव क्यों नहीं आता क्योंकि गरीब में हिम्मत नहीं, मध्यम में फुरसत नहीं और अमीर को जरूरत नहीं किसी की अर्थी यात्रा में जाओ तो ये मत समझना की आप उसे उसकी मंजल पर ले जा रहे हैं बलकि यह समझना की अर्थी पर लेता इंसान मुर्दा होकर भी तुम्हें तुम्हारी मंजल दिखाने ले जा रहा है जो लोग आपसे जलते हैं, उन लोगों से नफरत कभी मत करना क्योंकि यही वो लोग हैं जो ये समझते हैं कि आप उनसे बैतर है जो आपके खुशी के लिए हार मान लेता है, आप उससे कभी जीत नहीं सकते आप अपनी जिन्दगी की तुलना अन्य लोगों के साथ मत करो सूर्य और चंद्रमा दोनों ही चमकते हैं लेकिन अपने अपने समय पर मंदिर में वो भगवान है जिसे हमने बनाया है लेकिन घर में माबाप वो भगवान है जिनोंने हमें बनाया है संतुलित दिमाग जैसी कोई सादगी नहीं है, संतोश जैसा कोई सुख नहीं है, लोब जैसी कोई बिमारी नहीं है, और दया जैसा कोई पुन्य नहीं है कई बार चुप रहना बुजदिली नहीं बलकि समझदारी और वक्त का तकाजा होता है जो ग्यानी होता है उसे समझाया जा सकता है जो अग्यानी होता है उसे भी समझाया जा सकता है परंतु जो अभीमानी होता है उसे कोई भी नहीं समझा सकता उसे वक्त ही समझाता है ताकत के संग नेक इरादे भी रखना वरना ऐसा क्या था जो रावन हार गया संसार जरुवत के नियमों पर चलता है सरदियों में जिस सूरज का इंतजार होता है उसी सूरज का गर्मियों में तिरसकार भी होता है आपकी कीमत तब होगी जब आपकी जरुवत होगी अपने रहस्य किसी को भी मत बताओ ये आदत आपको खत्म कर देगी चोटी मोटी घटना से हताश मत होई है जो चंदन घिर जाता है उसे भगवान के मस्तक पर लगाया जाता है और जो नहीं घिस्ता वह सर्थ जलाने के काम भी आता है समय जिसका साथ देता है वह बड़े बड़ों को मात देता है अमीर के घर पर बैठा कववा भी सबको मोर लगता है और गरीब का भूका बच्चा भी सबको चोड लगता है इंसान की अच्छाई पर सब खामोश रएते हैं और चर्चा अगर उसकी बुराई पर हो तो गुंग इंसान शेर के साथ नहीं रहता फिर भी क्रूर है और तो और इंसान वो फित्रत है जो कुट्टे के साथ रहता है फिर भी वफादार नहीं है। कोई अगर आपके अच्छे कार्य पर संदे करता है तो करने देना क्योंकि शक्स सदा सोने की शुद्धता पर किया जाता है कोईले की कालिक पर नहीं साप के दांत में, बिच्छु के डंक में, मदु मक्ही के सर में और इंसान के मन में कितना जहर भरा पड़ा है, बता पाना मुश्किल है धन का घमंड दो ही लोगों को होता है जिसे खांदानी जायदाद मिली हो और जिसने धोके से पैसा कमाया हो सत्य की भूक सब को है, लेकिन जब सत्य परोसा जाता है तो बहुत कम लोगों को ही इसका स्वाद अच्छा लगता है हमें कितने लोग पैचानते हैं, यह माईने नहीं रखता बलकि किस वज़े से पैचानते हैं, यह बहुत माईने रखता है उमीद करता हूँ कि यह वीडियो आपको पसंद आई और इस वीडियो को आप लाइक और जादा से अदा शेर जरूर करिएगा और अभी तक अगर आपने हमारी चैनल सब्सक्राइब नहीं की है तो वीडियो के नीचे दिये गए लाल बटर बस जरूर क्लिक करिए ताकि आने वाली नई वीडियो आप सबसे पहले देख सके और जल्द ही हम आपके लिए एक नई इंट्रेस्टिंग टॉप्प शेयर चाहर